पंजाबी धावा स्टाइल अम्रिस्तरी आलू वड़ी की सबजी नमस्कार दोस्तों मेरा नाम शालू है और मेरे यूटिव चैनल शालू जलब बुक पर आपका स्वागत है आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ धाबा स्टाइल वड़ी की सबजी कैसे घर में आप बना सकते हैं बहुत आसान और बहुत ही तेस्टी रेसिपी है आईए देखते हैं किस तरह से बनाना है इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर अम्रिस्सरी वड़ी ली है दो अम्रिस्सरी वड़ी ली है और इतनी वड़ी लगबग चार लोगों के लिए सफिशेंट होगी काफी बड़ी होती है ये और साथी काफी मसालेदार होती है काफी सारे गरम मसाले इसमें होते हैं लान मेर्च होती है तो काफी सारे spices से ये अंदर इसके भरे होते हैं तो ये देखे इसको हमें इस तरह से roast करना है तो roast करने के लिए सबसे पहले इसको हम तुकड़ों में इस तरह से तोड़ लेंगे छोटे-छोटे तुकड़ों में इसको आप तोड़ लीजे जिस तरह से मैंने तोड़ा है कुछ इस तरह के छोटे-छोटे तुकड़े हमें करने है और इसके बाद में इसको हमें भूनना होगा आप इसको तबे पर भून सकते हैं, कड़ाई में भून सकते हैं तो थोड़ा सा घी या तेल डालकर इसको आप रोस्ट कर लीजे तो लो मीडियум फ्लेम पर हम इसको लगातार चलाते हुए हलका सा ओयल डाल कर भून लेंगे जब इसका कलर चेंज हो जाएगा लाइट ब्राउन ये कलर की हो जाएगी तो हम इसको निकाल लेंगे और इससे हम बनाएंगे आलो वड़ी की सब्जी तो इस तरह से भूनने से सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है वड़ी आप जब भी बनाएं तो उसको इस तरह से भून लें अगर आप उससे कच्छी ही बनाएंगे तो सब्जी बिल्कुल अच्छी नहीं बनेगी इस बात का आप ध्यान रखें ये देखिए यहाँ पर हमने 3-4 मिनिट तक इसको लो मीडियम फ्लेम पर भून लिया है वड़ी हमारी भून का रेड़ी है अब इसको हमें बॉइल करना है तो बॉइल करने के लिए मैंने कुकल लिया है कुकल में आप ये वड़ी डाल दीजे और इसमें अब हम एट करेंगे लगबग 2 ग्लास वाटर तो ये देखिए लगबग 2 ग्लास पानी मैंने डाल दिया है इसके साथ हम इसमें आदी चम्मच नमक एट करेंगे आप चाहें तो इसमें लगबग 1 चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर भी आट कर सकते हैं और ढखकल लगाकर मेडियम हाई फ्लेम पर इसमें आप 3-4 सीटी ले लिजे क्योंकि वड़ी गल्ले में टाइम लेती है जब प्रेशर रिलीज हो जाएगा तब इससे हम बनाएंगे आलू वड़ी की सबजी तो यहाँ पर बनाना हम शुरू कर रहा है इसके लिए कड़ाई मैंने लिए है इसमें मैंने 2 टेबल स्पून रिफाइंड ओयल लिया है जिसको मैंने हीट कर लिया है और इसके बाद इसमें हम आदी चम्मच जीरा एक करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं क्यूमिन अच्छे से क्रैकल हो चुका है तो इसमें सुखी लाल मिर्चे आप एट कर दीजे चाहें तो इसमें आप स्लिट करके हरी मिर्च या पर काट कर हरी मिर्च भी एट कर सकते हैं दो इंच अद्रक का तुकडा मैंने काट लिया है, आप ग्रेट करके भी आड़ कर सकते हैं, इसके साथ ही friends हम इसमें प्याज आड़ करेंगे, तो एक medium size की मैंने प्याज दी जिसको मैंने बारी काट लिया, तो वो हमें हाँ पर आड़ करने वाले हैं, यह देखिए, आप चा हलका सा कलर आना शुरू ही हुआ है अभी, तो अब इसमें हम इस point पर आड़ कर देंगे आलू, मैंने दू medium size की कच्चे आलू लिये, इसको मैंने छील लिया और इस तरह से तुकडों में काट लिया है, तो आलू का size आप अपने हैसाब से रख सकते हैं, और चाहे तो इस कच्चे आलू का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैंने यहां पर कच्चे आलू एट किया है, और आप चाहे तो इसमें आप उबला हुआ अलू भी आट कर सकते हैं, तो चलिए इसको ढखका लगा कर हम low medium flame पर पका लेते हैं, meanwhile एक मसाला हमें बना कर रेडी करना ह इसके लिए मैंने बोल लिया है, इसमें हम एट करेंगे एक चम्मच सूखे धनिये का पाउडर, इसके साथ ही आदी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर एट कर रहे हूं मैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम जादा कर सकते हैं, आदी चम्मच से थोड़ा सकम मैंने इसमें हल्दी पाउडर और इन तीन चीज़ों कहों हमें इस तरह से मिक्स कर ले腹ाए इस के बाद में इसमें हम एट करेंगे पानी और पानी डाल कर इसका हमें घोल रेडी करना है तो ये देखिए हमने घोल यहाँ पर बना कर रेडी कर लिया है इसको हम सब्जी में यूज़ करेंगे और इस तरह से मसाला बना कर अगर आप सब्जी में अट करेंगे तो सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है साथी मसाला जलता भी नहीं वे देखिए ढखकर हमने आलू को पका लिया है आलू यहाँ पर अच्छे से कोख हो चुके है मैं आपको एक काट कर दिखाती हूँ यह देखिए आलू पूरी तरीके से गल चुका है तो अब यह मसाला जो अभी हमने बना कर रखा है वो हम इसमें आट कर देंगे मसाला आट करने के बाद में इसको आप अच्छी से चला लीजे और आप देखेंगे तुरंती यह ओईल को रिलीज कर देगा फ्लेम हमारी मीडियम हाई है और इस तरह से लगातार इसको आप चलाते रहेंगे थोड़े देर चलाने के बाद में आप देखेंगे ओईल रिलीज हो जाएगा तो हम इसमें टमाटर का पेस्ट आट करेंगे तो यह देखें आप देख सकते हैं एज इस पर ओईल रिलीज हो चुका है तो यहाँ पर आदी चम्मच में नमक एट कर रही हूँ आप ध्यान रखे जब हमने वड़ियों को बॉइल किया था तब भी नमक एट किया था इसलिए हमें नमक थोड़ा कम ही रखना है तो आदी चम्मच नमक मेरी सबजी के लिए एक दम परफेक्ट है तो ढखकर लगाकर हम इसको कोक करेंगे जब तक कि टमाटर पूरी तरह से ओईल को रिलीज नहीं कर देता तो लो मीडियम फ्लेम पर मैंने इसको पका लिया है और आप देख सकते हैं यहाँ पर टमाटर ने पूरी तरह से ओईल को रिलीज कर दिया है तो इस point पर आप हम मैट कर देंगे इसमें वड़ी जो हमने boil करके रखी है तो वड़ियां आप देख सकते हैं बिलकुल नरम हो चुकी है हाथ से दबा कर मैं आपको दिखा रही हूँ तो इस तरह से अगर आप आलू वड़ी की सबजी बनाएंगे तो वड़ियां बिलकुल भी tight नहीं होंगी और आलू वड़ी की सबजी बहुत अच्छी लगेगी अक्सर से हम देखते हैं कि जब भी वड़ी की सबजी बनाते हैं तो वड़ियां टाइट रहती हैं और अक्सर से लोगों को खाने में अच्छी नहीं लगती तो लोग उसको घर में नहीं बनाते हैं आप पहले से वड़ियों को बॉयल कर लीजिए, प्रेशर को कर लीजिए और उसके बाद में आप सबजी में अट करें, तो सबजी बहुत ही बढ़िया लगी ही, तो फिलाल तो देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने, आप देख सकते हैं, और इसमें अगर आपको पानी बढ़ाना हो, तो आप ठोड़ा सा पानी बढ़ा सकते हैं, क्योंकि वड़िया काफी मांट में पानी को एब्सौर्ब करती है, तो लग बख एक गलास पानी और डालकर आप इसको धक्का लगा कर ढबग सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, इसको लगबख मैंने 5-7 मिट पक या पर उरत की दाल की जो वड़ी घर में हम बनाते हैं या बाजार से लाते हैं उससे भी बना सकते हैं इसको मैंने अमरे सरी वड़ी से बनाया है और आप भी इसको बनाईए ट्राइ कीजिए कैसी लगी आपको मेरी रेसेपी लिखकर जरूर बताएगा मुझे पूरी उम्मी